વધીએ અને હવે શુક્રવારે સેન્સેક્સના એક કોલ ઓપ્શનમાં એક ફ્રી ટ્રેડ થતો તમને જોવા મળ્યો હતો. સડસઠ હજારની સ્ટ્રાઇક પ્રાઇસનો આ કોલ ઓપ્શન હતો અને જેમાં ભાવ જે છે તે ચારથી વધીને સીધા બસો છ પર થયા. અમે સતત આને લઈને જે છે તે તમને કવરેજ આપી રહ્યા છીએ, જણાવી રહ્યા છીએ. આજે અત્યારે ખાસ વધારે ચર્ચા કરી આપણી સાથે મેનેજીંગ એડિટર અનુજ સિંઘલ પણ જોડાઈ રહ્યા છે. अनुज जी, शुक्रवार को ये जो इवेंट हुआ उसके बाद हमने कॉन्स्टेंटली हमारे दर्शकों को ये बताया है, इसके ऊपर कवरेज दिखाई है और आज भी थोड़ी सी स्पष्टताएं इसके ऊपर आती हुई नजर आई हैं। क्या ज्यादा डिटेल्स?
बिल्कुल, गुड मॉर्निंग यश जी। देखिए, जैसे कहते हैं ना कि एफ एंड ओ ट्रेडिंग में जोखिम छे, ये इसमें वही वाली बात हुई। फ्राइडे को एग्जैक्टली हुआ क्या, एक ट्रेडर हैं, उन्होंने स्टॉप लॉस Market ऑर्डर डाल दिया सेंसेक्स के सड़सठ हज़ार के कॉल में। एक ब्रोकर है FYERS, उसके प्लेटफॉर्म पर। स्टॉप लॉस Market का मतलब क्या है, अगर वो एक पर्टिकुलर लेवल को क्रॉस करता है उसके बाद जो भी प्राइस अवेलेबल होगी उस पर वो ऑर्डर खरीद लिया जाए। अब सेंसेक्स छियासठ हज़ार पाँच सौ पर चल रहा था, एक्सपायरी थी, आप अज्यूम करेंगे कि सड़सठ हज़ार पाँच सौ की कॉल का कोई मतलब तो है नहीं, तो अगर वो आपने चार रुपये पे ट्रेड कर रही है तो वो आप सोचेंगे कि मैक्सिमम टू मैक्सिमम पाँच रुपये में आपको ऑर्डर मिल जाएगा। लेकिन प्रॉब्लम क्या आ गई कि वहाँ पर लिक्विडिटी बिल्कुल भी नहीं थी, क्योंकि कोई बेचने वाला ही नहीं था वहाँ पर, कोई क्यों बेचेगा। अब इन्होंने स्टॉप लॉस Market ऑर्डर लगा दिया, तो जैसे ही वो ट्रिगर हुआ, एक होता है स्टॉप लॉस लिमिट ऑर्डर, उसमें आप लिमिट रखते हैं कि मैं इस लिमिट तक ही खरीदूंगा, तो अगर वो रखी होती उन्होंने तो वो ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं होता, लेकिन स्टॉप लॉस Market रखा था तो जिस जिस रेट पर वो ऑर्डर एग्जीक्यूट होता गया प्राइस उस हिसाब से बढ़ती गई। इसमें क्या होता है, कई एल्गो ट्रेडर्स इसी चीज़ की फिराक में रहते हैं, वो एक अपॉर्चुनिटी का वेट करते रहते हैं कि अगर कोई ऐसे फंस गया तो हम फिर ऑर्डर डाल के रखेंगे साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, दो सौ रुपये तक उन्होंने ऑर्डर डाल के रखे थे सेलर ने, वो एग्जीक्यूट हो गया ट्रेड। तो यहाँ पर मामला सारा ये है कि बीएसई के ऑप्शंस नए हैं, अभी पिकअप कर रहे हैं और लोगों को रोज ऑप्शन ट्रेड करने की अब आदत लग गई है। थर्सडे को Nifty में इतने बड़े मूव्स आए तो फ्राइडे को वैसे ही थोड़ा चस्का था लोगों को कि आज सेंसेक्स के ऑप्शंस में हम ट्रेड करेंगे, अच्छे पैसे बनेंगे। यहाँ पर इस चीज़ का ध्यान रखें और थोड़ा बीएसई को भी अब देखने की ज़रूरत है। स्टॉप लॉस Market ऑर्डर नहीं होना चाहिए ऑप्शंस में, उसमें काफ़ी रिस्क होता है। स्टॉप लॉस लिमिट ऑर्डर होना चाहिए। और दूसरा लिमिट प्राइस प्रोटेक्शन जो एनएसई पर होता है कि एक ऑप्शन पर्टिकुलर प्राइस तक ही जा सकता है शुरू में, उसके बाद ही उसकी प्राइस आगे बढ़ सकती है, उस पर भी काम हो। लेकिन ये एक अनफॉर्चुनेट है जिस ट्रेडर के साथ ये हुआ, लेकिन ये आपको ध्यान रखना है कि डेरिवेटिव Market में रिस्क होते हैं और ख़ास तौर से ऑप्शंस Market में बहुत बड़े रिस्क होते हैं, उनको देखकर ही आप काम करें। सिर्फ ये सोचकर कि दो रुपये का ऑप्शन दस रुपये हो जाएगा या ऐसे मैं पैसा बना लूँगा, इतनी आसानी से काम होता नहीं है।
अब जब ऐसे कोई डिस्प्यूट्स होते हैं तब अनुज जी बहुत ज़्यादा एक दिक्कत जो होती है वो ये कि ब्रोकर्स जो हैं और जो ट्रेडर्स हैं उनके बीच में थोड़ी सी एक टेंशन हो जाती है, आरोप प्रत्यारोप जो है वो हो जाते हैं। और ऐसे सिचुएशन में आपने जो FYERS के साथ आज बात की, उन्होंने किस प्रकार से रिस्पॉन्स दिया, उन्होंने क्या कहा और किस चीज़ों का ध्यान रखने के लिए उन्होंने बात की है, वो भी थोड़ा सा हमें दर्शकों को बताइए सर।
देखिए, FYERS का कहना बहुत सिंपल है। FYERS का कहना बहुत सिंपल है कि ब्रो की ट्रेडर ने स्टॉप लॉस Market ऑर्डर डाला था और हमारे पास उसका लॉग है। अगर तो ट्रेडर ये प्रूव कर सके कि उन्होंने स्टॉप लॉस Market ऑर्डर नहीं डाला था और उन्होंने स्टॉप लॉस लिमिट ऑर्डर डाला था, तभी कुछ हो सकता है, वरना इस समय ट्रेड एग्जीक्यूट हो चुकी है, ट्रेड सेटल हो चुकी है और जस्ट बिकॉज आपको रिस्क हो गया इसका मतलब ये नहीं, जस्ट बिकॉज आपको लॉस हो गया इसका मतलब ये नहीं कि आप अगले दिन आके कह सकें कि नहीं मेरे को लॉस हो गया। आपको प्रॉफिट हो गया होता तो, तो क्या करते आप? तो इस केस में बहुत क्लियर है। अगेन ये FYERS का पॉइंट ऑफ व्यू है। अगर ट्रेडर ये प्रूव कर सके कि नहीं फायर की गलती है तो शायद से भी कुछ एक्शन लेगा उसके ऊपर। लेकिन इसमें बड़ा मामला ये है कि आगे जाते हुए थोड़े से रिस्क मैनेजमेंट की ज़रूरत है और मुझे लग रहा है एक केस स्टडी बनेगा, थोड़े से इसमें मेजर्स आएंगे, चाहे वो एलपीपी को लेकर हो, चाहे वो स्टॉप लॉस Market ऑर्डर को लेकर उसको बैन करने की बात हो, जो भी है इस पर कुछ इशू होगा। लेकिन इसमें तो कोई मामला नहीं है, मतलब अनलेस ब्रोकर ये प्रूव कर सके कि इसमें, सॉरी ये ट्रेडर ये प्रूव कर सके कि ब्रोकर, ब्रोकर की एक्सप्लिसिटली कोई गलती है, इसमें मुझे लगता नहीं कि कुछ बहुत ज़्यादा मतलब टेंशन होगी ज़रूर ब्रोकर और ट्रेडर के बीच में, लेकिन मुझे लगता नहीं कि इसमें बहुत ज़्यादा कुछ हो सकता है।
डेफिनेटली अनुज जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और ये सारी जानकारी देने के लिए।
Thank you.
तो।